नमस्ते सर, मैं आपका प्लैनेट अर्वेदर सेंटर में स्वागत करता हूँ, सर आपका नाम क्या है, मेरा नाम गुपिंदर सिंग है, गुपिंदर जी आपको सेहत की समंधित क्या समस्या थी जिसकारण आपने डॉक्टर विक्रम सर से प्लैनेट अर्वेदर में कॉंटेक् मैं अलोपेथिक मेडिसन काफी ली और इससे कभी भी रिलीफ नहीं हुआ हमेचा प्रॉब्लम थोड़ी थोड़ी बढ़ती ली और फिर मैंने मेडिसन ली यूटुब पे सर्च किया सेख के बारे में डियुकष विख रेटार दोड़ी नहीं हो रहते हैं सिंटम्स किस तरह की परिशानियां आपको होती थी इस बिमारी के दुरान वही जो नॉम्मल होता जो आज टूल में ब्लड मुकस और पार-बार वॉट्ट्ट्ण जाने की होती हैं दिन में कितनी बार स्टूल पास करते उनसे लिया और फिर जलांदर में भी एक डॉक्टर थे कैस्टिलोग इसका की पेमस है उनसे लिया पर किसी से भी नहीं तो उन डॉक्टर का क्या आपीनियन रहता था इस अलसेटिव कॉलाइटर्स की ट्रीट्मेंट को लेकर उनका तो एक यूपीनियन था कि जो मेडिसन है इसका कोई इलाज नहीं है इसका को बस यह कंटीनू करना है फिर फर्स ताइम दॉक्टर विक्रम सर के बारे में कैसे पता जला चला आपको सर्ये यूट्यूब पर ऑन्लाइन सर्च करते करते हैं अर्वेधिक का मैंने देखा कि इससे लाज सब्ब है इससे फुली आपने क पर अपने कॉंटर कैसे किया जैसे कि हमारे कुछ पेशेंट्स होते हैं जो कि ऑनलाइन ट्रीटमेंट लेते हैं और कुछ क्लीनिक में आकर डॉक्टर विक्रम सर से परस्टनली मिलते हैं तो आपका ट्रीटमेंट कैसे चुरू हुआ है मैं पर्सठेल ही मिले था क्योंकिक प्रॉब्रम काफी ग्रीडिकल थी तो मैं कोई रिस्खुए यह रेना चाहता था तो कितना टाइम पहले आपने इस civ कांटक्र किया विक्रम सर्से कि तो कितनी एक तरह की अटिसन्ग आपको दोटर विक्रम सर ने प्रसकाइब की थी स्वनिय कुटज, अर्जना और कुटज पर्पटिवटी और गेलगिरी कप और वसकादी चूरं यही तो इस तरह की अधिशन से तो आपको इंप्रूब्मेंट जैसे कि कितना टाइम लगा इंप्रूब्मेंट दिखने में इंप्रूब्मेंट दिखने में मुझे तो अभी कितना परसेंट आप रिलीफ कह सकते हैं कि इतना परसेंट आपको रिलीफ मिल चुका है क्या सकता हूं कि 100% है 100% क्यों हो जोगे आपकी प्रूब्म कुछ डाइट भी आपने चेंज की अपनी इस ट्रीटमेंट के दुरान जो दूद की बनी चीज़े हैं और जो कि मना की तिखाने से और बाकी सब नॉर्मल डायट में ले सकता हूं और अभी कितनी बार बास्टम जाते हैं दिन में अभी दिन में एक माणिंग में और एक इवनिंग में सो नॉनी डाहें बाकी सब नॉनल है ठीक है कोई bleeding mucus तो नहीं आता अभी गलतु है और पहले से ठी तो आप उन्हें क्या मैसेज देना चाहेंगे मैसेज सिर्फ यही है कि मैंने यह दो साल के इस एक्सपीरेंस के बाद यही जिखाए कि एक तो अरबेदिक मैडिस्टन में हर चीज का इलाज संभव है और एलोपेटिंग मैडिसन में आपको कॉंप्लिकेशन से होगी जादा और इलाज कम होगा ठीक है धन्यवाज सर आपने प्लैनेट अवदा को टाइम दिया आपने विवर्स को इतनी महत्रपून जानकारी दी थैंक्यू सर्थ थैंक्यू सर् झाल कर दो तेंक्यर्स ट्या कर दो झाल क्यों पाल कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो